बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएँ।
फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. अर्जुन हो या एकलव्य हो, ये आप लोग हमेशा जानते हैं कि दोनों ही तीरंदाज थे, लेकिन अर्जुन राजा का बेटा था और एकलव्य गरीब परिवार से आता था। इस वजह से एकलव्य का अंगूठा काट लिया गया और तीरंदाज बन गया अर्जुन। अब बसपा सुप्रीमो मायावती जी ने यहां पर एक निशाना साधा है, तीर चलाया है। अगर ये निशाना सीधा सटीक बैठता है तो कांग्रेस पार्टी की जो गिनती है वो उल्टी शुरू हो जाएगी। यहां पर साफ तरीके से मैं बताने की कोशिश करूं तो राजस्थान के अंदर जहां प-, पिछले दिनों ट्विटर के ऊपर मध्य प्रदेश कांग्रेस ने एक लिखा था कि 15 अगस्त का झंडारोहण कांग्रेस के कमलनाथ जी ही करेंगे, ये कुछ दिन की गलतियां हैं, कुछ दिनों बाद यहां पर सब कुछ बदल जाएगा और 15 अगस्त को कांग्रेस पार्टी ही मध्य प्रदेश के अंदर शासन में झंडा लहराएगी। मध्य प्रदेश का तो मुझे पता नहीं कि आप झंडा फहरा पाएंगे या नहीं लहरा पाएंगे, लेकिन यहां पर तो राजस्थान में भी ऐसा ना हो जाए कि आपको झंडा लहराने के लिए जगह ना मिले, क्योंकि मध्य प्रदेश में तो ना उपचुनाव है और ना ही सरकार गिरने वाली है। तो राजस्थान में जरूर ऐसा हालात चल रहे हैं कि बीएसपी ने जो निशाना लगाया है, अगर वो निशाना सटीक लगता है तो यहां पर राजस्थान में कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। कैसे मैं समझाने की कोशिश करूं, बीएसपी ने याचिका लगा रखी है हाईकोर्ट में और इन पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद छह विधायकों, स्पीकर और सचिव, विधानसभा, अ, स्पीकर और सचिव को नोटिस जारी कर दिए गए हैं, विधानसभा अध्यक्ष को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तो ऐसे हालात के अंदर बताने की कोशिश करें तो इन लोगों को 11 तारीख तक, 11 अगस्त तक जवाब देने के लिए कहा गया है। कांग्रेस पार्टी ने स्पीकर की तरफ से जवाब देने के लिए यहां पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और एडवोकेट कपिल सिब्बल, देवकीदत्त कायत और प्रतीक काशीवाल जैसे बड़े वकीलों से, अ, अपना जवाब है वो तैयार करवा रही है। जबकि मैं समझने की कोशिश करूं तो अगर 11 तारीख को, अ, कोर्ट के अंदर इस मामले में सुनवाई होगी और 11 तारीख को कोर्ट इस मामले में सख्ती दिखाएगी, क्योंकि 14 तारीख को यहां पर विधानसभा का सत्र शुरू होने वाला है। और 12 तारीख की अगर हम बात करें तो 11 के बाद 12 अगस्त की बात करें तो 12 अगस्त को यहां पर कृष्ण जन्माष्टमी के कारण पूरे देश भर में कोर्ट में बंद रहेगा और छुट्टी रहेगी, अवकाश रहेगा। लेकिन 13 तारीख ही एकमात्र बचेगी कि जिस दिन वो वापस सुनवाई कर पाएंगे। तो ऐसे हालात में 11 और 13 तारीख दो ऐसे दिन रहेंगे जिस दिन हाईकोर्ट सुनवाई कर सकता है इस मामले के अंदर। अगर इस दो दिनों के अंदर उन्होंने इन छह विधायकों के वोट डालने पर स्टे लगा दिया, रोक लगा दिया या इनकी याचिका खारिज कर दी जाती है तो कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो सकती है। वैसे अगर हम देखने की कोशिश करें विधिक सलाहकारों की, तो यहां पर बात सामने आ रही है कि अशोक गहलोत की यह सरकार में तो ये बीएसपी के छह विधायक वोट जैसे तैसे करके दे पाएंगे, क्योंकि अभी कोर्ट इस मामले में और ज्यादा समय लेगा, तो इस वजह से ये बच सकता है। आपको बताने की कोशिश करूं तो अब सीधी तौर से बात यह है कि बीएसपी ने अपना निशाना ताक दिया है। अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, अ, सॉरी हाई कोर्ट के ऊपर यह डिसीजन है कि वो इस मामले में क्या फैसला लेते हैं, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर जो फैसला सामने आएगा उसी फैसले के आधार पर अशोक गहलोत की सरकार या तो बचेगी या जाएगी, इसका फैसला हो जाएगा। लेकिन साफ है कि अगर बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी का निशाना सटीक लगा तो अशोक गहलोत की सरकार किसी भी हाल में नहीं बचेगी। मिलेंगे इस नए वीडियो नए अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अगर आपको वीडियो पसंद।